अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel Afreenkerasoyi। आज हम बनाने वाले हैं वेजिटेबल pulao, जो कि खाने में तो बहुत ही टेस्टी है और बनाने में बहुत ही आसान है। और ये pulao पूरा बिरयानी का आपको फ्लेवर देगा। मसालेदार pulao किस तरह बनता है तो चलिए वीडियो देख लेते हैं। एक बॉल में हमने लिया है दो कप बासमती राइस। अब बासमती राइस को हल्के हाथ से हमें धोना है। हल्के हल्के हाथ से दो तीन पानी से हमें इसे धोना है। ज़्यादा दबा दबा के मत धोइएगा, टूट जाएंगे चावल। साइड में रख देंगे। एक बॉल, एक पैन ले लेंगे। पैन में ऐड करेंगे आधा कप कुकिंग ऑयल। अब कुकिंग ऑयल गर्म होते कि हमने थोड़े खड़े मसाले इसमें शामिल करने हैं। जीरा पाउडर वन टीस्पून, दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा, चार से पाँच लौंग, चार से पाँच इलायची और एक छोटा बड़ी इला, बड़ी इलायची और तेज़पत्ता। अब ये सारी चीज़ों को हमने तेल में शामिल करना है। अब इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आने तक हमें सौते करना है। अब लिए हम एक बारीक कट करके प्याज। प्याज को लाइट गोल्डन ब्राउन हमें तल लेने का है। देखिए प्याज का कलर अच्छे से चेंज हो गया है। अब इसमें ऐड करूंगी वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अब अदरक लहसुन की कच्ची बू जाने तक हमें थोड़ा भून लेने का है प्याज के साथ। अब इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर शामिल करें। साथ ही में ऐड करेंगे लाल मिर्च powder one teaspoon, half of teaspoon करके हमने ऐड किया है। अब ऐड करें कश्मीरी लाल मिर्च वन टीस्पून, ताकि कलर बहुत अच्छा आ जाए इसमें। अब मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद दो बारी कट करके टमाटर इसमें ऐड करेंगे। अब टमाटरों को हमें गला लेने का है प्याज के साथ। टमाटरों को गलाने के लिए हाफ टी स्पून हमने नमक शामिल किया। अगर कम लगेगा तो बाद में और शामिल करेंगे। अब लिड लगा के टमाटर अच्छे से गलने देंगे। ये देखिए टमाटर हमारे अच्छे से गल गए हैं। अच्छे से भून लूँगी। अब इसमें ऐड करूंगी एक कप बराबर दही। दही को अच्छे से फेंट के शामिल करें। साथ ही में ऐड करेंगे धनिया पाउडर वन टीस्पून और बिरयानी मसाला वन टेबलस्पून।
ये मसालों से बहुत अच्छा फ्लेवर और बहुत अच्छी खुशबू आती है pulao में। चलिए सारे चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। अब इसमें वेजिटेबल्स शामिल करेंगे। ग्रीन बीन्स हमने शामिल किया, बीन्स की फली हमने शामिल की और गाजर, आलू बारीक कट करके भी शामिल करें। अब सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। हरी मिर्ची भी डाल देंगे इसमें, हरी पुदीना वन बंच बराबर, कोतमीर वन बंच बराबर। हरी मिर्च हमने दो से तीन ली है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दें दही के साथ। देखिए दही का पानी हमने सुखाया नहीं है। अब ये वेजिटेबल्स जो हम डालें ना, उसके साथ हम पानी सुखाएंगे। लिड लगा देंगे। अब वेजिटेबल्स को दही के पानी में गलने देंगे फिफ्टी परसेंट। ये देखिए माशाल्लाह से हमारा दही का पानी सूख गया है। आलू भी हमारे फिफ्टी परसेंट गल गए हैं। अब आलू फिफ्टी परसेंट गल गए हैं। अब चावल के साथ भी हमें फिफ्टी परसेंट गला लेना है। पानी हमने चावल लिया था दो कप बराबर, तो उसके अकॉर्डिंग मैं डालूंगी चार गिलास पानी। हल्का गुनगुना पानी है ये। चार कप पानी शामिल करें। इसी मेजरमेंट से हमने चावल लिया था। लिड लगाएंगे, एक बॉयल आने देंगे। ये देखिए एक बॉयल आ गया है। जो हम चावल धो के रखे थे ना, वो इसमें शामिल करेंगे। है ना बहुत ही आसान ये रेसिपी बनाना और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। बिरयानी का आपको पूरा फ्लेवर इसमें मिलेगा जब हम इसमें बिरयानी मसाला शामिल करेंगे। बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनके तैयार होती है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। चावल डालने के बाद हमने पाँच से दस मिनट तक लिड लगा के छोड़ देना है मीडियम टू लो हीट पे, ताकि चावल हमारे अच्छे से पक जाए और बार बार हिलाना नहीं है। तो ये लीजिए गर्मा गर्म VegPoulao हमारा बनके तैयार है। तो चलिए फटाफट सर्व करते हैं। सर्व कीजिएगा दही के रायते के साथ या फिर प्याज, गाजर वगैरह वेजिटेबल सलाद के साथ भी आप सर्व करें। बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बनके तैयार होती है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर रेसिपी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हूँ एक नई और यूज़फुल सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।